महाराश्ट्र में NCP अजित गुट के वरिष्ठ नेता नवाब मलिक के दामाद समीर खान का निधन हो गया है कुछ दिन पहले समीर खान का एक्सिडेंट हो गया था इस हादसे में वह गंभीर रूप से घायल हो गये थे उनका इलाज कोहिनूर अस्पताल में चल रहा था घटना के बाद से उनकी हालत स्थिर बनी हुई थी लेकिन आज उनकी दुर्भाग्यपूर्ण मौत की खबर सामने आई है दामाद के निधन के बाद नवाब मलिक ने अपना सारा प्रोग्राम रद्द कर दिया है उनके चुनाव कार्यालय का उद्घाटन भी आज होना था लेकिन इस अनहोनी के चलते कार्यालय का उद्घाटन कार्यकरम भी स्थगित कर दिया गया नवाब मलिक शिवाजी नगर मानकूर विधान सभा सीट से उपमुख्य मंत्री अजित पवार गुट की एनसीपी के उम्मीदवार है उनकी बेटी सना मलिक अनुशक्ती नगर से उम्मीदवार है चुनाव से पहले मलिक परिवार पर दुखों का पहार तूट पड़ा है एक तरफ बेटी चुनाव मैदान में है तो दूसरी और परिवार पर दुखों का पहाड तूट पड़ा है नवाब मली ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करके खुद दामाद के निधन की जानकारी दी है मेरे दामाद समीर खान का निधन हो गया है अल्ला उन्हें जन्नत में सबसे उंची जगह दे हम इस घटना पर शोक व्यक्त करते हैं इसके साथ साथ उन्होंने यह भी कहा कि इस दुखत घटना के बाद अगले दो दिनों के लिए उनके सभी निरधारित कारेकरम स्थगित कर दिये गए हैं